और अबाद पहषिब मंगाल की, पहषिब मंगाल के संदेश खाली मामले की होगी, CBI जांच कोलकता हाई कोट ने दिये हैं जांच के आदेश, 2 मई तक जांच पूरी करेगी CBI की टीम, 2 मई को संदेश खाली मामले में अगली सुन्वाई होनी है, और तब तक CBI को इस पूरे मामले में जाच को पूरा कर लेना है कोलकता हाई कोट की तरफ से जाच के ये आदेश दिये गए हैं ताकि CBI जाच कराई जा सके संदेश खाली के मामले में दो मई तक जाच को पूरा करने के लिए कहा गया है संदेश खाली में महिलाओं के साथ जो वहवार किया गया उसको लेकर कोलकता हाई कोट ने जाँच के आदेश दे दिया है CBI जाँच की जाए गया हमाई साथ इस पर और जाद जानकारी के लिए TV9 भारतवर समादत्ता रवी दत्ता जोड़ गया है रवी कोलकता हाई कोट की तरफ से अब ये आदेश दे दिया गया है कि CBI जाँच कराई जाए इस पूरे मामले की जी बिल्कुल आज कोलकता हाई कोट ने जितने भी सारे मामला है इसका सौंदेश खाली खा उसको CBI को सौंप दिया है इसका पहले CBI प्रिलिमिनरी शेक शाजान का केस हैंडल कर रहा था और हम लोगों को पता है कि स्टेट पुलिस से CBI के पास शेक शाजान को हैंड ओवर करने के लिए कितना बड़ा एक ड्रामा देखना पड़ा था अब शेक शाजान जहां इडी कस्टडी में है और CBI को ये केस होपा जाता है चुनाओं के पहले ओविएसली ये जो रूलिंग पार्टी यहां के सत्ता रूर पार्टी है त्रिनमूल कॉंग्रिस उसके लिए बड़ा जटका है क्योंकि CBI जब जांच करेगी तब हर एक चीज को यहां पर परखा जाएगा और CBI ने ये आदेश दिया है कि दो मैने के अंदर ये कॉंप्लिट करना है और सबसे बड़ी बात है कि पुरा सौंदेश खाली के अलग-अलग जगा जहां पर ये पुरा मामला घटी है वहां पर आपको CCTV लगाना है वहां पर दो ओफीसर्स वहां पर जाएंगे और स्टेट पूलिस को पुरा यहां पर कोपरेशन करना है जहां दो दिन पहले यही शौंदेश खाली पे एक कॉंस्टेबिल को पीछे से डर्णा मार के हर्तिया करने की कोशिश किया जाता है तो यह जाहिर सी बात है शौंदेश काली अभी भी शांत नहीं हुआ है तो अंदर ही अंदर कुछ चल रहा है तो CBI इसका जब जाच पर तल करेगी तब शेख शाजाहन और उनके साथ जो पूरे गैंग उसके जुड़े हुए थे आज जैसे उसको वाइफ को बुलाया गया है एडी दफ्तर तो यह पूरा जो सिंसिला है संदेश खाली का इसका पूरा तैकीकात किया जाएगा और जो लोग दोशी यहाँ पर पाए जाएँगे जो आरोप यहाँ पर किया है उनको F.I.R. तरोड के से टृट किया जाएगा और फिर उनको आगे उनका जो कारवाई होगा वो किया जा परान राज्य सरकार CBI को जाच में मदद करें ये कहा गया कोट की तरफ से पीडित सीधे CBI से शिकायत कर सकेंगे तो क्या कुछ हुआ है कोलकता हाई कोटें क्या का है इस पूरे मामले में आपको बता देते हैं है कि राज्य सरकारless CBIлем को जाँच में मदद करें यानी संदेश खाली के मुद्दे पर JTA से शिकायत कर सकेंगे अब पीडित सीधे CBI से शिकायत करेंगे CBI को एक पोर्टल तयार करना होगा यानि एक पोर्टल तयार करेंगे जिस पर की लोग सीधे शिकायत कर सकते हैं संदेश खाली के जमीन कबजाने रेप, कृशी भूमी के ट्रैंसफर की जाच होगी यानि ये तमाम मुद्धें जिन पर जाच की जाएगी, कोट की निगरानी में CBI की टीम जाच करेंगी और दो महीन तक इस जाच के जो परिणाम है वो सामने आएंगे प्रभावत इलाके में 15 दिन के अंदर CCTV भी लगेंगे, यानि सिर्फ यही नहीं कि शिकायत कर सकते हैं CCTV भी इस इलाके में लगाए जाएंगे, 15 दिन के अंदर LED लाइट भी लगाए जाएंगी LED लाइट और CCTV मौजूद रहेंगे, सभी सबूतों को सनरक्षत करना जरूरी होगा CBI जाच के लिए किसी भी व्यक्ति को भेज सकती है, यानि CBI किसी को भी जाच के लिए निउक्त कर सकती है और जाच के लिए वहाँ भेज सकती है संदेश खाली मामले को लेकर, कोलकाता हाई कोट के CBI जाच के आदेश के बाद केंद्रे मंत्री निशित प्रमानिक ने क्या कहा, आईए वो भी सुनकर है कोई भी निरपक्ष संगस्था अगर इसका तदंत करेगा तो निशित रूप से दोशी जो है, वो दोशी को चिन्नित किया जाएगा और लोगों को विश्वास भी है, जो निश्पक्ष सता के साथ ये केंद्रे एजनसी, बहुत सारे जो केसे उसका सॉल्व भी किया है और संदेश खाली में जो घटना हुआ है, वो निश्चित रूप से बहुती दुखदायक घटना है और मैं कहूंगा आज जो महामान उच्चा अदालत की जो ये राय है, ये जीत है ये जीत सर्फ मैं कहूंगा कि संदेश खाली की महिला का नहीं बलकि पुरी बंगाल में जितनी भी महिला प्रतारीत हो रहा है, निर्जातित हो रहा है, उन सभी माताओ की चाय है